Hello to all of you, my name is Jitin Kumar and you are watching LEARN VALLEY online YouTube channel. Today's topic is calculation, which is very important for all your exams. हम लोग सब चैप्टर कर लेते हैं लेकिन एट द एंड हमारी कैलकुलेशन अच्छी नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से हम लोगों की स्पीड ख़राब हो जाती है। और स्पीड ही एकमात्र ऐसा उपाय है जो आपको एग्ज़ाम क्रैक करने से लेकर उस जगह तक ले जाता है जहाँ तक आप चाहते हो। तो अगर आपकी स्पीड अच्छी नहीं है तो आपके क्वेश्चन करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। भाई अगर हम लोग देखें तो कुछ नहीं है, बस कुछ छोटी चीज़ें हैं जो आपको पहले ही पढ़ लेनी चाहिए। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, ये जब हम लोग प्रैक्टिस करते हैं तब हम लोगों के काम में आती है। लेकिन अगर हम यही प्रैक्टिस अगर इस चैप्टर को हम स्टार्टिंग में ही कर लें तो हमारा बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देखेंगे कि आपकी कैलकुलेशन की वजह से जो स्पीड आएगी वो एकदम अलग होगी और आपको खुद में मोटिवेशन फील होगा। अगर मैं बात करूंगा कैलकुलेशन चैप्टर की, तो कैलकुलेशन में कुछ ज़्यादा एक ख़ास नहीं है, लेकिन यही चैप्टर आपका तीन से चार घंटे ले जाता है। क्यों? क्योंकि आपकी जो नींव बनती है वो इसी चैप्टर से बनती है। अगर मैं बात करूंगा तो हमें वन टू ट्वेंटी फाइव तक का टेबल याद करने हैं। क्या हंस रहे हो? नहीं, हंसना नहीं है, क्योंकि अगर मैं बोलूँगा टेबल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सबसे बेसिक है ये चीज़ कि टेबल आपको याद ही याद होने चाहिए। जैसे अगर मैं बोलूँ आपसे ट्वेंटी फोर इंटू फाइव कितना होता है, तो क्या याद नहीं है? तो ट्वेंटी फोर इंटू फाइव होता है वन ट्वेंटी। अगर मैं बोलूँगा ट्वेंटी थ्री इंटू सेवन कितना होता है, ट्वेंटी थ्री सेवन ज़ा कितना होता है, तो किसी को पता है? बताइए। तो होता है वन सिक्सटी वन। याद हुआ? अच्छा याद करो, लिख लिख के देखो। जैसे अगर मैं बोलूँगा आपसे कि ट्वेंटी वन इंटू फाइव कितना होता है, तो बोलो जल्दी, एकदम आना चाहिए वन ज़ीरो फाइव। क्या बताना जरा। <laughs> सत्रह निम्मा कितना होगा, जल्दी बताओ। क्या सर याद नहीं है? याद करो, याद करना ही पड़ेगा। स्क्वायर की बात करूंगा तो स्क्वायर भी याद होने चाहिए वन टू थर्टी तक के, इवन थर्टी फाइव तक का याद होना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर हम बात करेंगे कि थर्टी तक के स्क्वायर कैसे निकलेंगे, ये सब हम लोग देखेंगे इसी वीडियो में, लास्ट तक देखिएगा। अगर मैं बोलूँ थर्टी फाइव का स्क्वायर कितना होगा, तो होता है वन टू टू फाइव, ये याद करना पड़ेगा, ठीक है। क्यूब की बात करूंगा तो बताओ जल्दी से नाइन का क्यूब कितना होता है, जल्दी किसी को याद है? तो नाइन का क्यूब होता है टू सेवन नाइन। ऐसे ही अगर मैं बोलूँगा मल्टीप्लिकेशन की, तो मल्टीप्लिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आज इसको हम लोग देखेंगे। मल्टीप्लिकेशन में सबसे पहले सब पार्ट सुन लो कि cross multiplication method, base method, बेस कौन कौन सा, जैसे 10 का बेस, 10 का, 100 का बेस, 1000 का बेस, ठीक है। तो ये नियर बाई आते हैं, बेस मेथड कहलाते हैं। और थर्ड नंबर पर है कि अगर हम किसी भी डिजिट को 11, 12, 13, 5 और 25 या 125 से डिवीज़न करते हैं तब क्या होगा। जैसे सपोज दैट अगर मैं आपसे बोलूं, अगर मैं आपसे बोलूं कि 36 इंटू फोर कितना होगा, तो आप बता सकते हो क्या? अरे हाँ बता दोगे, बट अगर यहीं पर ही मैं बोलूं कि थर्टी, अ, ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव तो बताना, बता दोगे? कितना बताओगे जल्दी बताइए? 125। अगर यहीं पर मैं बोल दूं आपसे 9 8 7 कुछ भी ले लीजिए इंटू फाइव, तो बता पाओगे क्या? बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना। आप 5 को टेन बाई टू भी लिख सकते हो ना, तो टेन बाई टू का मतलब क्या है, आप इस जो डिजिट है इसका आधा कर दो। आधा करने का मतलब कितना, 4 9 3 6 और 10 का एक जीरो बढ़ा दो तो ये आ जाएगा। देखो कितना सिंपल है, हाँ या ना? अब बताओ ये सिंपल है ना। तो ज-, ऐसे ही सपोज दैट मैं बोलूँगा कि एक डिजिट को मल्टीप्लिकेशन करके बताओ जरा जल्दी से, क्या seven two three two into five बताइए और कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलूँगा डिवीज़न मेथड, तो डिवीज़न मेथड में एक रूल कहलाता है divisibility method, one time cancellation और फ्रिक्शन मेथड। फ्रिक्शन मेथड में भी आपने देखा होगा कि बताइए कौन सी संख्या बड़ी है या कौन सी छोटी है, या असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखिए, तो ये सब डिस्कस करेंगे। इसके बाद में हम लोग आते हैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन पर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? हम लोगों को लगता है कि ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन इजी है और हम लोग इसमें टाइम निकाल देते हैं क्योंकि बचपन से पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें वो नहीं करना जो हम बचपन से पढ़ रहे हैं, हमें डिफरेंट तरीके यूज करने हैं। जैसे मैं बोलूँगा डिजिट, डिजिट सम, ये मेथड ऐसा है कि एक लाइन में आपका answer आ जाता है, चाहे कितनी भी बड़ी कैलकुलेशन आ जाए। और unit method, unit method, unit digit method भी ऐसा ही है, लास्ट में इसे देखेंगे। पावर कैलकुलेशन, पावर कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर मैं बोलूँगा आपको पावर ही याद नहीं होंगी तो पता कैसे चलेगा। अगर मैं आपसे बोलूँगा 2 की पावर 10, जरा बताना कितना होता है 2 की पावर 10। अच्छा इधर से आओ, 8 की पावर 3, हाफ जीबी लिखा है, हाफ जीबी आपको पता है सबको, एक जीबी कितना होता है 1024, और हाफ जीबी होगा 512, हाँ या ना। अगर बोलूँगा ट्वेंटी, अ, थर्टी टू का स्क्वायर एक जीबी, तो एक जीबी कितना होता है 1024, ठीक है। इसके बाद में आऊँगा मैं, अगर बोलूँ आपसे कि 9 की क्यूब, नाइन की क्यूब कितना होता है बताओ जल्दी। यही सत्ताईस का स्क्वायर भी होता है, कितना होता है, इतना होता है, ठीक है। इसके बाद में आ जाओ Percentage चार्ट। ये वो चीज़ें हैं जो आपको याद होनी ही चाहिए कैलकुलेशन के लिए। Percentage चार्ट की बात करेंगे, कुछ Percentage हैं, जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि दस परसेंट कितना होता है, कोई बताएगा दस परसेंट कितना होता है, बताइए। तो देखो दस परसेंट कैसे निकालते हैं, दस पर, ये पर होता है और सेंट का मतलब होता है हंड्रेड, ठीक है। तो इसे क्या करना है, काटना है, तो कितना कट गया ये, तो एक बटा दस आ गया। वैसे ही मैं निकालता हूं अगर कि बताओ, जैसे मैं ये देखो इधर, जैसे मैंने पच्चीस का निकाल रखा है, ट्वेंटी फाइव का कितना होता है, वन बाई फोर होता है। कैसे होता है, twenty five, twenty five upon hundred, twenty five से फोर टाइम्स किया तो ये कितना आ गया, वन बाई फोर आ गया। ऐसे ही अगर मैं बात करूंगा, ये कुछ Percentage हैं जो हमें याद होनी चाहिए, है ना। तो कैसे याद करोगे, देखो 87.5% होता है सेवन बाई एट, इसे याद कर लो। 62.5% होता है फाइव बाई एट, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव होता है थ्री बाई एट। इसे कैसे याद करोगे, ऐसे याद करोगे। देखो seven by eight, five by eight, three by eight याद हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं बात करूंगा four, fourteen two by seven percent कितना होगा, one by seven, twenty eight four by seven कितना होगा, two by seven, fifty seven by fifty seven four by one by four percent कितना होगा, फोर बाई सेवन, ठीक है। तो इसे याद कर लेना, one by seven, two by seven, four by seven याद कर लेंगे। ऐसे ही अगर मैं बोलूँगा वन बाई नाइन परसेंट कितना होता है, तो आप बोलेंगे इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट, और वन बाई इलेवन कितना होता है, नाइन पॉइंट जीरो नाइन। दोनों याद हो जाने चाहिए, सिंपल टॉपिक है। आगे आ जाओ, जैसे अगर मैं बोलूँगा पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट को पाँच बटे बीस लिख सकते हो, बहुत ईजी है, है ना, मतलब एक बटे चार। अगर मैं बोलूँगा पैंतीस percent seven by twenty, forty five percent nine by twenty और fifty five percent eleven by twenty, याद हो जाएगा, बहुत ईजी है, याद कर लीजिएगा। और ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, कैसे याद करो, एट्टी फाइव परसेंट कितना होता है, एट्टी फाइव परसेंट कितना होता है, तो बताओ ज़रा एट्टी फाइव परसेंट कितना होता है, तो एट्टी फाइव परसेंट होता है सेवनटीन बाई ट्वेंटी, याद कर लीजिएगा। अब देखते हैं स्क्वायर और square root, cube and cube root, तो ये भी याद होने चाहिए। इसकी अलग से मैं क्लास डालूंगा तो उसमें देखेंगे, फिलहाल थोड़ा सा देख लीजिए। ऐसी डिजिट जिनके लास्ट में फाइव आता हो, क्या आता हो, फाइव आता हो, तो उन्हें कैसे करना है, देखो फाइव का स्क्वायर कितना होता है, तो ट्वेंटी फाइव ऐसे ही लिख दिया, और जो फर्स्ट डिजिट है उससे अगले नंबर से अगला नंबर जोड़ के मल्टीप्लिकेशन कर दी, जैसे सेवन इंटू एट कितना हो गया? फिफ्टी सिक्स। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर सबको पता है सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है। इसे कैसे करोगे? फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और टू इंटू थ्री कितना आ गया? सिक्स। ठीक है, तो आ जाएगा सिक्सटी थ्री। अच्छा मुझे निकाल के दिखाइए वन ज़ीरो फाइव का स्क्वायर, जल्दी बताओ। अच्छा पच्चीस का पाँच का स्क्वायर कितना हो गया? पच्चीस। और दस की गुणा ग्यारह से करोगे तो कितना आ गया? वन वन ज़ीरो। ठीक है, समझ में आया? ये वो, वो स्क्वायर है जिसके लास्ट में फाइव आता हो। अच्छा अगर लास्ट में फाइव नहीं आए तब क्या करोगे? जैसे मैंने यहाँ लिखा है थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन का स्क्वायर निकालना है। अब मैं बोलूँ कि थर्टी सेवन का स्क्वायर निकालना है तो थर्टी सेवन का स्क्वायर, अच्छा ए प्लस बी का स्क्वायर कितना होता है ज़रा बताना मुझे। बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, A square plus B square plus two A B. तो मैंने यहाँ पर थर्टी सेवन में ए को थ्री मान लिया, बी को सेवन मान लिया, है ना। तो अगर मैं बोलूँगा थ्री का स्क्वायर कितना हो गया, कितना हो गया बताओ? नाइन। और सेवन का स्क्वायर कितना हो गया? फोर्टी नाइन, है ना। और ये ए स्क्वायर हो गया, ये बी स्क्वायर है। अब टू ए बी की बात करूंगा तो टू ए बी, ए कितना है थ्री, बी कितना है सेवन, तो सात तिया इक्कीस दूनी बयालीस। एक संख्या यहाँ छोड़कर, एक संख्या यहाँ छोड़कर इधर लिख दो, जोड़ दो, कितना आ गया? नाइन सिक्स वन थ्री, है ना। बताओ आ गया नहीं आ गया? चलो इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा, चलो बताओ जरा कि ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर कितना होता है, तो इसे ऐसे ही निकालो, देखो जरा आ, कितना आ गया, थ्री का स्क्वायर जीरो नाइन, दो डिजिट में लिखना है, और फोर का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर। अब टू ए बी, दो दूनी चार तिया बारह, है ना। कितना आ गया? फाइव टू नाइन, समझ गए। और लास्ट इधर अगर मैं बात करूंगा, कुछ स्क्वायर ऐसे होते हैं जो बेस वैल्यू पर डिपेंड करते हैं। जैसे सपोज दैट अगर मैं बोलूँगा 49 का स्क्वायर कितना है, 49, 49 का स्क्वायर कितना है, तो देखो ध्यान से 49 50 के पास में है, तो 50 से कितना कम है, एक कम है, तो एक का स्क्वायर कितना आ गया जीरो नाइन। अब जैसे ही बेस वैल्यू 50 के पास में हो तो ध्यान रखना 25 को ध्यान रखना कि 25 में से उतनी संख्या को घटा देते हैं। 50 में कितना कम है, एक कम है, तो 25 में एक घटा दिया, कितना आ गया 24, तो इसका स्क्वायर कितना हो गया चौबीस जीरो एक। ऐसे ही अगर मैं फोर्टी सिक्स की बात करूंगा तो फोर्टी सिक्स में याद रखो फिफ्टी से कितना कम है, चार कम है, तो चार का स्क्वायर कितना आ गया, चार का स्क्वायर आ गया सिक्सटीन। और ट्वेंटी फाइव में से चार गए तो कितना आ गया इक्कीस, तो फोर्टी सिक्स का स्क्वायर कितना आ गया इक्कीस सोलह। ठीक है, थोड़ा थोड़ा ये इसको हम डिस्कस करेंगे डीपली अगले चैप्टर में। अगर मैं बात करूंगा लास्ट हमारी जो कैलकुलेशन इजी होती है वो होती है ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड। हम ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हैं, उसके बाद में हम answer फाइंड आउट करते हैं। तो ये टोटल हम शुरू से लेके चलेंगे और लास्ट तक हम लोग देखते चलेंगे। पहली चीज अगर मैं आपसे बोलूं क्या कि ये बेसिक है, स्क्वायर क्यूब और टेबल क्या है, बेसिक है। याद कीजिए, यहां से मैं स्टार्ट करवाता हूं मल्टीप्लिकेशन से कि आपको मल्टीप्लिकेशन कैसे करना है। ठीक है, चलिए मेथड टू में हम लोग बात करेंगे मैट्रिक्स मेथड की। जैसे आपने देखा होगा फॉरेन कंट्रीज में मेथड टू का यूज़ किया जाता है। अगर मैं बात करूंगा 25 की मल्टीप्लिकेशन करनी है हमें 12 से, ठीक है, 12 से मल्टीप्लिकेशन करनी है तो कैसे यूज़ करेंगे, टू की मल्टीप्लिकेशन पहले मैं वन से करता हूं तो कितना आ गया ज़ीरो टू। ऐसे ही टू की मल्टीप्लिकेशन टू से करता हूं ज़ीरो फोर। उसके बाद में अगर मैं बात करूंगा, थोड़ा सा हम लोग बड़ा कर लेते हैं इसे, फाइव की मल्टीप्लिकेशन वन से तो कितना आ गया ज़ीरो फाइव, और फाइव की टू से वन ज़ीरो, तो देखो क्या आता है ज़ीरो। और हाँ, जब हम, हम इसको लिखेंगे तो डायगोनली लिखेंगे, फाइव वन और फोर कितना आ गया ज़ीरो, एक कैरी आ गया यहाँ से दो और एक तीन, ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा आ गया तीन सौ। ठीक है, चलिए आगे हम देखते हैं मेथड थ्री की, जो हम लोग अब यूज करने वाले हैं एग्जाम में। देखिए ध्यान से, नॉर्मल सी बात है कि इसमें भी हमें टाइम लगेगा, इसमें भी टाइम लगेगा। क्यों? यहाँ पर आपके थ्री स्टेप्स हो रहे हैं। कितने स्टेप हो रहे हैं? थ्री। लेकिन हम लोग एक ही स्टेप में करेंगे। कैसे? देखिए ध्यान से, अगर मैं यहाँ पर 25 की मल्टीप्लिकेशन 25 से करता हूँ तो देखिए कैसे, नॉर्मल सी बात है, पहले आप लोगों को करना क्या है ध्यान से देखिए। आप फाइव की फाइव से मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, टू आ गया कैरी। अब इसको हम लोग डायगोनली आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, टू की फाइव से और टू फाइव की टू से, कितना आ गया two into five ten, five into two ten, twenty, और टू कैरी है, टू क्या है कैरी है, ठीक है।
टू कैरी है तो ट्वेंटी टू हो गया। अब टू फिर से कैरी हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, फिर डाउन डाउनवर्ड राइट हैंड में, पहले राइट हैंड किया, अब लेफ्ट हैंड में two into two four plus two कितना आ गया, सिक्स। तो आप देख रहे हो ये वन स्टेप कैलकुलेशन है और हम लोगों को यही यूज करनी है। सपोज दैट अगर मैं आपसे बोलूँगा कि थर्टी टू इंटू ट्वेंटी फोर कैसे होगा ज़रा करना, तो देखो ज़रा पहले राइट हैंड में हम नीचे जाएंगे, टू इंटू फोर कितना आ गया, एट। इसके बाद में डायगोनली मल्टीप्लाई करो, two into two four, three into four twelve, twelve and four कितना आ गया, सिक्सटीन, तो वन आ गया कैरी। अब फिर से वर्टिकली नीचे आएंगे, three into two six plus one कितना आ गया, सेवन। तो ये वन स्टेप मल्टीप्लिकेशन है, इसे ही हम यूज करेंगे। ठीक है, आगे आ जाते हैं। अगर ये क्या हो गया, ये हो गई क्रॉस मेथड ऑफ मल्टीप्लिकेशन। कौन सा मेथड है, क्रॉस मेथड ऑफ मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, चलिए कौन सा मेथड है, क्रॉस मेथड। ठीक है, अब मैं बात करूंगा बेस मेथड की। किसकी बात करूंगा, बेस मेथड की। बेस मेथड बहुत इजी होता है। बेस का मतलब आप किसी भी नंबर को बेस मान लेते हैं, जैसे टेन को बेस मान लिया, हंड्रेड को बेस मान लिया, ठीक है, फिफ्टी को मान लिया या थाउजेंड को मान लिया। सपोज दैट अब मैं उन संख्याओं की मल्टीप्लिकेशन करता हूं जो किसके पास में है, हंड्रेड के पास में है। सपोज दैट अब मैं बोलूं आपसे, पहला लेते हैं हम लोग कि 97 इंटू नाइन्टी फोर, बताइए कितना होगा। बहुत इजी है, कैसे करेंगे, बेस मेथड। अच्छा, बेस का मतलब किसके पास में जरा बताओ, 97 100 के पास में है, और 94 किसके पास में है, 6 के पास में है। तो कितना कम है 100 से, 94 6, कितना कम है ये सत्तानवे तीन। अब या तो इसमें से छः घटा दो या फिर चौरानवे से तीन घटा दो। तो मैं बात करूंगा चौरानवे से तीन घटा लो, बात एक ही आएगी, कितनी, इक्यानवे, और इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ लिख दो चुपचाप अट्ठारह। तो देखो कितना इजी है, बताइए, है ना, है इजी। आ जाइए अगला वाला देखते हैं जरा। अगला वाला अगर मैं बोलूं आपसे कि 86 इंटू नाइन्टी एट, जरा करिए इसे, कितना इजी है। 100 से कितना 86 कम, 14 कम है, और 98 कितना कम है, 2। या तो आप 86 में से 2 घटा दो या फिर 98 में से 14 घटा दीजिए। तो 86 में से 2 गया, बताओ कितना आ गया, 84, और 14 दूनी कितना आ गया, 28। इजी है, कर लोगे। तीसरा करके देखते हैं। देखो प्रैक्टिस करोगे तभी होगा, और हम लोगों को प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। अगर मैं बोलूं सर ये तो 2 नंबर है, अगर मैं 3 नंबर की बोलूं 1, इसको दूसरे पेन से ले लेते हैं। अगर मैं बोलूं 104 इंटू वन ज़ीरो सेवन, इसकी मल्टीप्लाई करो सर। अरे ये तो बहुत इजी है। कैसे इजी है, 100 से कितना ज़्यादा है, प्लस फोर, ये 100 से कितना ज़्यादा है, प्लस सेवन। या तो इसमें 7 जोड़ दो या इसमें 4 जोड़ दो। 107 प्लस 4 कितना आ गया, 117, और one one one, triple one, triple one, और देखो इनकी गुणा कर दो और यहाँ लिख दो कितना आ गया, 28। इजी है, हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, जरा प्रैक्टिस कीजिए। अगले देखते हैं। अगर मैं बोलूँगा कि 109 इंटू वन वन थ्री कितना है, जरा कर बताइए। तो देखो ध्यान से, 100 से कितना ज़्यादा है, प्लस नाइन, हंड्रेड से कितना ज़्यादा है, प्लस थर्टीन। या तो इसमें 13 जोड़ दो या इसमें 9 जोड़ दो। तो जल्दी बताओ कितना आएगा, 113 और 9 122, कितना 122, और इन दोनों को जोड़ दो, 13 निम्मा, हाँ यहाँ गड़बड़ हो जाएगी सर। कैसे करोगे, 117। तो देखो हमें लिखनी दो डिजिट ही हैं, जैसे ये देखो 28 में 2 लिखी थी, यहाँ भी 28 में 2 लिखी थी, यहाँ भी 18 में लिखनी दो ही है, तो लास्ट की 2 लिख लो, 17, 13 नाइन का कितना होता है, 117। अब दो डिजिट लिख ली, एक बची, एक इसके नीचे लिख लो ना, सिंपल है। अरे लिख लो, तो कितना आ गया, इनको जोड़ लो अब भैया, 1 2 3 1 7। इजी है, हाँ बहुत इजी है। आगे देखते हैं, इसको देखते हैं जरा। अगर मैं बोलूं कि 105 की मल्टीप्लिकेशन करता हूं मैं 96 से, सर ये क्या कर दिया, अरे बहुत इजी है। 100 से कितना ज़्यादा है बताइए, 100 से कितना ज़्यादा है, तो बोलो प्लस फाइव, और 100 से कितना कम है, माइनस का 4। अब या तो 105 में 4 घटा दो या 96 में 5 जोड़ दो, बात तो एक ही है, कितना आ जाएगा 101, हाँ या ना। अब देखो ध्यान से, क्योंकि बेस कितना है हमारा भाई, बेस कितना है, बेस बताओ कितना है, बेस कितना है, हंड्रेड है। तो हम लोग हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो जीरो यहाँ मान लो, एक प्लस एक माइनस है, बता मैं वैसे भी सकता हूँ लेकिन सिंपलिसिटी के लिए बता रहा हूँ, दो जीरो मान लो भाई, एक प्लस एक माइनस है, इसे कैसे करोगे, इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन करो, कितना आ गया ट्वेंटी, इसमें से घटा दो ना ट्वेंटी, अरे घटा दो, घटा दो, कितना आ गया one zero zero eight zero, simple हो जाएगा। चलिए आगे इसको और प्रैक्टिस करो। सर एक और बता दीजिए, लो भाई एक और बता दिया मैंने, मैं बोलूं one zero eight multiply with eight nine कीजिए। अरे ये कितना ज़्यादा है, एट ज़्यादा है, ये कितना कम है, इलेवन कम है। मल्टीपल करो जरा, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करिए, कितना आ गया, या तो एट्टी नाइन में एट जोड़ दीजिए या फिर वन ज़ीरो एट में इलेवन घटा दीजिए, तो कितना आ गया नाइन्टी सेवन। अच्छा बेस दो हैं, बेस कितना है सौ है, तो दो जीरो अपने आप बढ़ा लो, दो जीरो बढ़ा लो, क्यों एक प्लस एक माइनस आ गया इसलिए दो जीरो बढ़वा रहा हूं इस बार। और इन दोनों की मल्टीप्लाई कितनी आ गई एट्टी एट, एट्टी एट इसमें से घटा दो, कितना आ गया one nine six one two, simple है, हो जाएगा। चलिए ये था बेस मेथड। ऐसे ही आप प्रैक्टिस कीजिए और मुझे बताइए, ठीक है। मैं कुछ क्वेश्चन आपको दे रहा हूं, कमेंट बॉक्स में answer बताइए, बताइए जल्दी। One one two multiplied by one zero nine, इसको answer दीजिए। अगला बताइए, eighty eight into ninety eight into ninety four. अच्छा एक मैं बताता हूँ, चलो देखो जरा, अगर मैं आपसे बोलूँ nine nine seven into nine eight nine, इनकी मल्टीप्लिकेशन करनी है तो कैसे करोगे? अच्छा ये हंड्रेड का बेस मानोगे या थाउजेंड का बेस मानोगे? तो बेस कितना किसका मानोगे, थाउजेंड का बेस मानेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना। आ जाओ आगे, कैसे करोगे? थाउजेंड में कितना कम है, माइनस का थ्री, थाउजेंड में कितना कम है, माइनस का इलेवन। या तो इसकी मल्टीप्लिकेशन कर दो या इसकी मल्टी इसको घटा दो। तो देखो जरा मैं क्या काम करता हूँ कि नाइन नाइन सेवन में से इलेवन घटा देता हूँ, किस किस में से, नाइन नाइन सेवन में से इलेवन घटा देता हूँ। घटाओ जरा कितना आ जाएगा, देखो नाइन एट सिक्स, सिंपल सी बात है, कितना आ जाएगा? नाइन एट सिक्स। अब ध्यान से देखो कितने जीरो आगे बढ़ाएंगे, या तो तीन जीरो आगे बढ़ा लो, भाई बेस आपका थाउजेंड है तो तीन जीरो आगे बढ़ा लो, वरना तीन जीरो आगे नहीं बढ़ा के पर चलो बढ़ा ही लो तुम लोग तीन जीरो, ठीक है। अब इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन करो, कितना आ गया? थर्टी थ्री, क्योंकि सेम साइन है तो जुड़ेगा, तो जोड़ दो, ठीक है, हो जाएगा। चलो सिंपल है, ठीक है, कर लोगे, I know. अच्छा जरा मुझे ये बताओ, एक क्वेश्चन मुझे बताओ, ये nine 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 six <laughs> इसकी मल्टीप्लिकेशन करनी है nine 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 eight four से मल्टीप्लिकेशन करनी है, जरा बताना। तो देखो जरा ध्यान से कैसे करोगे। ये कितना कम है? चार कम है, और ये कितना कम है? सोलह कम है। इसमें से ये घटा दो या इसमें से ये घटा दो। चलो तो मैं एट्टी फोर वाले में से चार घटाता हूँ, तो nine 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 eight zero, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर कितने जीरो और एक्स्ट्रा आएंगे, तो देखो कितने जीरो और एक्स्ट्रा आएंगे, एक दो एक दो तीन चार पाँच छः, तो मैंने एक दो तीन चार पाँच छः जीरो लिख लिए, ठीक है। अब मैं इसकी मल्टीप्लाई इससे करता हूँ तो कितना आ गया, सिक्सटीन फोर जा, जल्दी बताओ, सिक्सटी फोर, मैंने यहाँ पर जोड़ दिया, ठीक है। तो कितना आ गया, nine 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 eight zero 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 six four. है इजी, है ना। चलो ठीक है, ये बेस मेथड आपका कंप्लीट हुआ। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे method number three. Method number three, ऐसी डिजिट्स की मल्टीप्लाई जिसके लास्ट में फाइव आता हो, ठीक है, और जिनके बीच का गैप, गैप कितना हो, टेन हो। सपोज that मैं मल्टीप्लिकेशन करता हूँ 55 इंटू फोर्टी फाइव, दोनों के लास्ट में कितना आ रहा है? 5 आ रहा है, और दोनों का गैप कितना आ रहा है? 10 आ रहा है। कितना आ रहा है? हाँ या ना? तो ऐसी संख्याओं में क्या करते हैं, सबसे पहले आंख बंद करके 75 लिख लेते हैं। कितना लिख लेते हैं? 75। और जो बड़ी संख्या है, जो बड़ी संख्या है उसका स्क्वायर करके माइनस वन कर देते हैं। तो 5 का स्क्वायर कितना होगा? 25 और माइनस वन, ठीक वही आंसर हो जाता है। तो इसका आंसर क्या हो गया? 24 फोर इंटू सेवेंटी फाइव। हाँ, आप लोगों को लग रहा होगा कि ये इजी है, लेकिन तभी इजी है जब आप लोग समझोगे। मैंने कैसे किया, एक और एग्जांपल देख लेता हूँ। अगर मैं आपसे बोलूँ कि 75 इंटू सिक्सटी फाइव कितना होगा, तो देखो ज़रा ध्यान से, सेवन, सबसे पहले 75 लिख लिया मैंने। अब सेवन बड़ा है या सिक्स बड़ा है, तो सेवन बड़ा है, तो सेवन का स्क्वायर कितना होता है बताओ जल्दी, 49। 49 में से एक कम कर दो, कितना आ गया? 48। सिंपल है। चलो एक और बताओ जरा, अगर मैं आपसे बोलूं 165 की मल्टीप्लिकेशन मुझे करनी है 175 से, तो देखो ज़रा, अगर आपको स्क्वायर याद होगा तो बहुत जल्दी हो जाएगा। 75 तो हमें लिखना कंपलसरी है, और 17 का स्क्वायर कितना होता है? 289। तो 289 में से 1 घटा दीजिए तो कितना आ गया? 288। इजी है। मतलब कॉन्सेप्ट क्या है कि लास्ट में तो 55 फिक्स है, क्या है? फिक्स, और स्टार्टिंग में जो लार्जर नंबर होगा उसका स्क्वायर करके माइनस वन कर देंगे। तो ये क्या है? कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसको लिख लीजिएगा एक कॉपी पर, ठीक है। तो लार्जर नंबर का स्क्वायर और माइनस वन और लास्ट में 55, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। अच्छा, मेथड नंबर थ्री देखिए, method number fourth, method number fourth देखिए, देखो मल्टीप्लिकेशन कितना इजी हो जाएगा, ठीक है। मेथड नंबर फोर, जिसके लास्ट में तो फाइव हो, लेकिन लास्ट में फाइव हो, चलो देख लेते हैं कैसे। अच्छा, कोई भी नंबर जिसके लास्ट में फाइव हो, ठीक है, और स्टार्टिंग का नंबर सेम हो, suppose that multiply of Any number ends with 5। Suppose that अगर मैं आपसे बोलूं 45 इंटू फोर्टी फाइव का स्क्वायर, 45 इंटू फाइव, फोर्टी फाइव क्या होगा, तो देखो जरा 5 इंटू फाइव कितना हो गया 25, और जो स्टार्टिंग का नंबर है उससे अगले नंबर से जोड़ के मल्टीप्लाई कर देनी है, तो 5 इंटू फोर कितना आ गया 20 हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ, एक और एग्जांपल लेता हूँ, क्या एग्जांपल लेता हूँ कि अगर मैं बोलूँ हाँ सिक्सटी फाइव इंटू सिक्सटी फाइव तो क्या आएगा, 5 का स्क्वायर 25 और सिक्स इंटू सेवन फोर्टी टू, ठीक है। ये क्या है, 5 का तो स्क्वायर है और ये क्या है सिक्स इंटू सेवन, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। मेथड नंबर फोर फाइव देखिए अब, ऐसी संख्या, ऐसी संख्या जिनमें लास्ट के जो एंड वाला एंड एंड्स का जो योग हो, जो योग हो वो कितना हो, कितना हो, 10 हो, कितना हो, 10 हो। तब क्या करते हैं, बहुत इजी है, देखो कैसे करते हैं। सपोज दैट अगर मैं आपसे कहूँ सिक्सटी थ्री इंटू सिक्सटी सेवन, अच्छा जो इनिशियल नंबर है वो सेम होना चाहिए, इनिशियल डिजिट जो होनी चाहिए वो सेम होनी चाहिए, इनिशियल डिजिट सेम हो। तब अगर मैं आपसे बोलूं 63, देखो 6 6 सेम है, इन दोनों का योग कितना आ रहा है 10। तब क्या करते हैं, इन दोनों को गुणा करो आपस में, है ना, इन दोनों को गुणा करो और लिखो 21, और 6 से अगला जो नंबर है, 6 से अगला जो नंबर है उससे गुणा कर दो, कितना, six into seven, six into seven कितना आ गया 42। तो इसका आंसर कितना आ गया 4221, ठीक है, हो जाएगा। ऐसे ही चलो एक और देखो जरा, फाइव थ्री इंटू फाइव सेवन, तो सात तिया इक्कीस और छः पंजे कितना है 30 हो जाएगा, इजी है। चलो अगला देखो जरा, अगर मैं बोलूं आपसे, क्या बोलूं कि बताओ जरा कि वन ज़ीरो ज़ीरो वन की मल्टीप्लिकेशन करनी है वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन से। तो देखो वही कॉन्सेप्ट है, स्टार्टिंग की डिजिट सेम है, इन दोनों का योग भी दस आ रहा है। तो आप इधर देखो भाई, आपको पता है कि इससे अगला नंबर कौन सा है, हंड्रेड से अगला नंबर कौन सा होगा, हंड्रेड एंड वन। तो हंड्रेड एंड वन और हंड्रेड की वजह से डबल ज़ीरो। अब देखो जरा, जब वन की नाइन से मल्टीप्लाई करोगे आप, वन की नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर दो नंबरों में लिखना है। जैसे हमने यहाँ इक्कीस दो नंबरों में लिखा था, यहाँ भी इक्कीस दो नंबरों में लिखा था, तो दो नंबर में लिखो, वन की मल्टीप्लाई करोगे नाइन आ गया, ठीक है। ऐसे ही चलो मैं एक आपको देता हूँ, nine nine two into nine nine eight, जरा मल्टीप्लाई करो, बहुत इजी है। नाइन्टी नाइन है, इन दोनों का योग दस आ रहा है, तो देखो आठ दूनी सोलह तो ये आ गया। अब नाइन्टी नाइन की करो हंड्रेड से मल्टीप्लाई, नाइन्टी नाइन और डबल ज़ीरो, इजी है, हो जाएगा, हाँ हो जाएगा। चलो आ जाओ अब आगे देखते हैं method number six. Method number six, जब गैप बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, गैप ज़्यादा हो और क्या हो, एंड डिजिट कितनी हो, फाइव हो, तब क्या करेंगे। सपोज दैट अगर मैं क्वेश्चन देता हूं आपको one one five into seventy five कितना होगा, जरा बताओ। तो देखो कुछ नहीं करना है, इन दोनों की मल्टीप्लाई करो, जब गैप ज़्यादा हो और लास्ट डिजिट क्या हो, फाइव हो, तब क्या करना है, तब हम लोगों को कुछ नहीं करना है। दो चीज़ मैंने आपको बताई थी, एक सेवेंटी फाइव एक ट्वेंटी फाइव। तो थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर स्टार्टिंग वाले नंबरों को ऐड करके, स्टार्टिंग वाले नंबरों को ऐड करके कोई इवन डिजिट आ रही है तो लास्ट में क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा। अगर दोनों को ऐड करके ऑड नंबर आ रहा है तो सेवेंटी फाइव आएगा। जैसे यहाँ पर इलेवन और सेवन कितना हो गया, एटीन, तो इवन है, इसलिए लास्ट में यहाँ पर कितना आ गया बताओ, यहाँ पर कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आ गया। ट्वेंटी फाइव के बाद में क्या करना है, इलेवन की सेवन से मल्टीप्लाई करो, कितना आ गया इलेवन की सेवन से मल्टीप्लाई करने पर seventy seven plus eleven plus seven upon two, ठीक, जो नंबर है उसका आधा कर देना, तो यहाँ से आ जाएगा एटीन अपॉन टू का मतलब नाइन आ जाएगा, और सेवेंटी सेवन प्लस नाइन आ जाएगा एट्टी सिक्स, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा एट्टी सिक्स, ठीक है।
सही है। वरना एक तरीका और था, 75 को आप लिख सकते थे कितना, जल्दी बताओ, थ्री बाई फोर करके भी आप कर सकते थे, ठीक है, वो भी इजी हो जाएगा। फिलहाल आगे देखते हैं, ऐसे ही आप प्रैक्टिस करके देखो, बताओ जरा मुझे जल्दी बताइए, one two six five into one two six five into twenty five, इसको बताना मुझे, ठीक है, इसका answer बताना। मेथड नंबर, मेथड नंबर सिक्स पर आ जाते हैं। मेथड नंबर, मेथड नंबर सिक्स पर आ जाते हैं। मेथड नंबर सिक्स क्या कह रहा है, किसी भी नंबर से डिजिट से गुणा किसकी करो, या तो पाँच की करो या फिर पच्चीस की करो या एक सौ पच्चीस की। तब कैसे करेंगे देखो, मल्टीप्लाई विद फाइव ट्वेंटी फाइव और वन ट्वेंटी फाइव। बहुत इजी है दोस्तों, देखिए कैसे। अगर फाइव को मैं टेन अपॉन टू लिख सकता हूँ, हाँ या ना, ट्वेंटी फाइव को मैं हंड्रेड अपॉन फोर लिख सकता हूँ, हाँ या ना, और वन ट्वेंटी फाइव को मैं थाउजेंड बटे थाउजेंड बटे एट, थाउजेंड अपॉन एट लिख सकता हूँ, हाँ या ना। इसी से ही हम क्वेश्चन करेंगे, कैसे देखो ध्यान से। सपोज दैट अगर मैं आपसे बोलूं कि ट्वेंटी, थर्टी टू इंटू फाइव कितना होगा, जरा बताना जल्दी से। अगर मैं आपसे बोलूं थर्टी सिक्स इंटू फाइव बताना जरा। मैं आपसे बोलूं नाइन एट इंटू फाइव बताना जरा। मैं आपसे बोलूं five two three two into five बताइए, बताओ क्या हुआ, टाइम लग रहा है, बहुत इजी है, कुछ नहीं करना है। थर्टी टू का तो देखते ही अगर पाँच से गुणा है ना तो थर्टी टू का हाफ कर दो तुरंत, तो कितना होता है सिक्सटीन, सोलह। थर्टी टू का आधा करोगे सोलह, और देखो एक से मतलब दस से गुणा करने का मतलब जीरो ऐड कर दो, जीरो लिख लो। छत्तीस का आधा कितना होता है अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह और जीरो लिख दो, कितना इजी है बताओ। ऐसी नाइन्टी एट को फाइव से मल्टीप्लिकेशन करनी, नाइन्टी एट का हाफ कितना हो गया फोर नाइन, फोर्टी नाइन, जीरो लिख लो। क्यों जीरो लिखा, क्योंकि दस से मल्टीप्लिकेशन कर रहे थे हम लास्ट में। ऐसे ही जल्दी से इसे फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, इतनी देर में हाफ कर दो, टू सिक्स वन सिक्स जीरो हो जाएगा। इजी है नहीं है। ऐसे ही हम ट्वेंटी फाइव से करेंगे। ट्वेंटी फाइव को देखो जरा, हम अगर हम ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई करना है, सपोज दैट अगर मैं आपसे बोलूं, क्या बोलूं कि भैया बताओ जरा वन ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फाइव, जल्दी बताओ कैसे होगा। मैं बोलूं फोर्टी अपॉन ट्वेंटी फाइव, बताओ। चलो एक टफ ले लेता हूँ, फोर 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 इंटू ट्वेंटी फाइव, बताइए।
एक और ले लेते हैं, nine two three six into twenty five, ज़रा बताओ क्या आएगा। अरे इजी है दोस्तों, ट्वेंटी फाइव का मतलब होता है hundred by four, hundred by four, hundred by four, hundred by four को आप लोग कैसे करोगे बताइए। अरे वन ट्वेंटी अपॉन फोर कर लो ना। अरे वन ट्वेंटी अपॉन फोर कितना आ गया, थर्टी, और थर्टी लिख लिया, और कितने जीरो बढ़ाने इस टाइम, बेस वैल्यू कितनी है हंड्रेड है, इसलिए दो जीरो बढ़ा दिया। फोर्टी की मल्टीप्लिकेशन ट्वेंटी फोर से कर, ट्वेंटी फाइव से करने की जगह आप अपॉन में फोर कर दो ना, तो कितना आ गया टेन, और जीरो कितने बढ़ाएंगे जल्दी बताओ, जीरो कितने बढ़ाएंगे, दो जीरो बढ़ा लिए, टेन और दो जीरो। फोर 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 की मल्टीप्लिकेशन ट्वेंटी फाइव से करने की जगह फोर से डिवाइड कर दो ना इसे, तो कितना आ गया वन वन वन, और कितने जीरो आ जाएंगे, दो जीरो आ जाएंगे। इजी है। ऐसे ही इसको भी फोर से डिवाइड कर दो, कितना आ गया टू थ्री जीरो नाइन, और कितने जीरो बढ़ाएंगे दो। ऐसे ही आगे स्टार्ट कीजिए करना और मुझे बताइए। बहुत इजी है दोस्तों, अगर आप इसे करोगे तभी पता चलेगा। विदाउट पेन और पेपर आप इसको देखते जाएंगे कोई फ़ायदा नहीं होगा। प्रैक्टिस चाहिए, प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। चलो आगे स्टार्ट करते हैं। अगर हम किसी भी नंबर को, बहुत इजी है, देखो ध्यान से, किसी भी मेथड नंबर सेवन, किसी भी डिजिट को, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत मजा आने वाला है इस ट्रिक में। Multiplication of any number with, multiply any digit with 11, 12 और 13। देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कैसे देखिए ध्यान से। पहले हम लोग 11 का केस देखते हैं, ठीक है। चलो अगर जैसे मैं बात करूं किसी भी डिजिट को 11 से मल्टीप्लाई करना है, सपोज दैट 262 को 11 से मल्टीप्लाई करना है, तो बताओ, देखो बहुत इजी है, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले राइट वाली डिजिट राइट में लिख ली, कितना आ गया टू, इन दोनों को जोड़ो कितना आ गया एट, अब इन दोनों को जोड़ो कितना आ गया छः और दो आठ, और लेफ्ट वाली डिजिट लेफ्ट में लिख ली, ये आ गया, ठीक है, बहुत इजी है। ऐसे ही अगर मैं बात करूंगा और देखो जरा कैसे? अगर कितना भी बड़ा नंबर ले लो, three two three five seven two nine into eleven, देखो नाइन को मैंने नाइन लिख लिया, इन दोनों को जोड़ो इलेवन आ गया, वन कैरी आ गया, इन दोनों को जोड़ो नाइन आ गया, वन कैरी जीरो आ गया, इन दोनों को जोड़ो ट्वेल्व आ गया, वन कैरी था तो थर्टीन आ गया, एक कैरी, इन दोनों को जोड़ो कितना आ गया एट नाइन आ गया, क्योंकि कैरी एक था, एट प्लस वन नाइन, और राइट का राइट में लेफ्ट का लेफ्ट में, ठीक है, हो जाएगा इलेवन से मल्टीप्लिकेशन। बहुत इजी है दोस्तों। आगे ये आप कैसे भी कर सकते हो इसे, है ना, इजी है, देखो ध्यान से। अगला, अच्छा एक मुझे और बताओ करके, चलो सपोज दैट अब मैं बोलूं five three two one multiplication with eleven, देखो बताइए कितना आया, जल्दी बताओ कितना आया। अच्छा चलो मैं बताता हूँ, एक का एक लिख लिया, दो और एक तीन आ गया, तीन और दो पाँच आ गया, पाँच और तीन आठ आ गया, और लास्ट में पाँच का पाँच आ गया। सिंपल है, हो जाएगा। चलो अगला देखो जरा, अगला देखो, एक और बताता हूँ मैं आपको, nine eight zero three two multiplication with eleven, two का टू आ गया, थ्री प्लस टू फाइव आ गया, थ्री प्लस टू फाइव आ गया, थ्री प्लस जीरो थ्री आ गया, एट प्लस जीरो एट आ गया, एट प्लस नाइन, भाई जोड़ना है इन्हें, एट प्लस नाइन कितना आ गया, सेवन आ गया, एक carry, nine plus one ten, answer आ गया। इजी है, ठीक है, कर लोगे। ये हो गया इलेवन से, किसका हो गया इलेवन का, ठीक है। अब मैं आता हूँ ट्वेल्व पर, किस पर आता हूँ, ट्वेल्व पर। ट्वेल्व से कैसे करते हैं देखो, दे, देखो ध्यान से। सपोज दैट आपको one three two four into twelve करना है, तो बहुत इजी है, कुछ नहीं है। देखो कैसे करना है, देखते हैं कैसे होगा। One three two four into twelve, one का वन मैंने यहाँ लिख दिया। अब क्या करना है, वन की मल्टीप्लिकेशन करनी है दो से, प्लस नेक्स्ट डिजिट क्या है थ्री, जोड़ देना है, तो टू प्लस थ्री कितना आ गया फाइव। ऐसे ही अब क्या करना है, थ्री की मल्टीप्लिकेशन टू से प्लस नेक्स्ट डिजिट कितना है टू, कितना आ गया एट। इसके बाद में अगला क्या करना है, टू, नेक्स्ट डिजिट कौन सी है टू, टू की मल्टीप्लिकेशन टू से प्लस नेक्स्ट डिजिट कितना है फोर, तो कितना आ गया एट। और लास्ट वाली डिजिट क्या है टू से मल्टीप्लाई करनी है, कितना आ गया One five eight eight eight, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्या टू वन थ्री सेवन की मल्टीप्लिकेशन करनी है ट्वेल्व से, तो पहले फर्स्ट डिजिट ऐसे ही लिख लो, ठीक है। उसके बाद में टू की मल्टीप्लिकेशन टू से कीजिए, four plus one plus next digit कितना आ गया फाइव। ऐसे ही क्या करना है, वन इंटू टू और टू प्लस थ्री कितना आ गया, जल्दी बताओ, फाइव, कितना आ गया फाइव। ऐसे ही आगे आ जाओ, one two into three six plus seven कितना आ गया थर्टीन, तो थर्टीन का थ्री लिखा यहाँ और एक लिखा यहाँ, क्योंकि जोड़ दिया जाएगा, है ना, या फिर इसे पाँच की जगह छः कर लो, अभी कोई नहीं, आगे आ जाओ, फिर आगे आ जाओ, टू इंटू सेवन कितना आ गया, लास्ट डिजिट की टू से मल्टीप्लाई करनी है, कितना आ गया फोर्टीन, कितना आ गया फोर्टीन, तो फोर्टीन लिख लिया, ठीक है, और वन इधर आ गया। चलो सबको ऐड कर दो, two five six four four, ठीक है, ये आ गया इसका answer. कर दोगे ट्वेल्व से मल्टीप्लिकेशन। अच्छा जरा एक और बताओ मुझे, वन टू थ्री फोर की मल्टीप्लिकेशन करो ट्वेल्व से, जरा बताना, जल्दी बताओ, यहाँ क्या लिखूं एक, उसके बाद में ट्वेल्व की मल्टीप्लिकेशन वन, टू की मल्टीप्लिकेशन वन से करोगे दो, दो और दो कितना आ गया चार, उसके बाद में दो गुणा दो कितना आ गया चार, चार तीन जल्दी बताइए सात, शाबाश, अच्छे जा रहे हो। दो तिया छः, दो से मल्टीप्लाई करी तीन की, और छः और चार दस, दस का जीरो एक यहाँ लिखा और जीरो यहाँ लिखा। इसके बाद में मैं करूँगा किसकी मल्टीप्लाई, चार की, किससे, दो से, है ना, क्योंकि दो से ही मल्टीप्लाई कर देते तो कितना आ गया दो चौक आठ, तो इनको जोड़ दो वन फोर एट जीरो एट, ठीक है, कर लोगे, कर लेना, ठीक है। ऐसे ही थर्टीन का है, थर्टीन का भी सेम पॉइंट है, कैसे देखो, यहाँ बेस कितना माना था आपने दो, वहां थर्टीन में कितना मानोगे जल्दी बताओ, शाबाश तीन, कितना मानोगे तीन। देखो जरा कैसे करेंगे, अगर मैं बोलूं one three two four into thirteen, तो देखो वन तो वन ऐसे ही उतर जाएगा, three into one, three into one three plus three कितना आ गया सिक्स। ऐसे ही three into three nine plus two कितना आ गया इलेवन, तो इलेवन का एक यहाँ आएगा एक यहाँ आएगा। अब three into six plus four ten, ten का जीरो इधर आएगा एक इधर आएगा, और three into four twelve, twelve का टू इधर आएगा और एक इधर आएगा, ठीक है। इन सबको जोड़ लो, one सेवन टू वन टू कर लोगे, इजी है, हो जाएगा। एक और बताओ जरा मुझे, one five one seven into thirteen, जल्दी बताइए, मैं जल्दी जल्दी करता हूँ। एक तीन एकम तीन और पाँच, जल्दी बताओ, आठ तीन पंजे पंद्रह और एक सोलह, मतलब एक इधर आ गया, तीन एकम तीन और सात दस, एक इधर आ गया, और तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस का एक यहाँ और दो यहाँ, कितना आ गया one nine seven two one. कर लोगे? चलिए शाबाश, कर लीजिएगा। आइए अब बिल्कुल दूसरे मेथड पर आते हैं। देखो देखो ध्यान से, पहले इलेवन पर डिस्कस किया, फिर ट्वेल्व पर डिस्कस किया, फिर थर्टीन पर डिस्कस किया, ऐसे ही कर लेना, ठीक है। अगला मेथड देखो जरा, अगला मेथड हम देखते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट मेथड है। कैसे? कभी आपने देखा होगा कोई नंबर है जो बिल्कुल किसके डिजिट पर है, किसी भी नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर लो ऐसे, किसी भी नंबर का, ठीक है। जैसे अगर मैं बोलूँगा, अगर मैं बोलूँगा 84 इंटू एट्टी सिक्स, बताओ। अच्छा चलो ये बताओ जरा, 12 इंटू ट्वेल्व इंटू फोर्टीन बताइए, और बताओ 18 इंटू ट्वेंटी टू बताओ क्या होगा। तो देखो बच्चों बहुत इजी मेथड है, पहले मैं सिंपल डिजिट वाले करता हूँ, वरना फिर आप कहोगे सर ने क्या कर दिया। देखो आपको एक टेक्निक पता है क्या, A plus B A minus B क्या होता है, A square minus B square. इसी चीज को मैंने यहाँ लिख दिया। अगर मैं ट्वेल्व को कुछ और ना लिखकर मैं लिख दूं थर्टीन माइनस बी और थर्टीन प्लस बी, है इजी। तो बताना क्या आएगा जरा देखो, इसे मैं साधारण भाषा में थर्टीन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर नहीं कर सकता क्या? अरे थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, वन सिक्स नाइन माइनस वन कितना आ गया, वन सिक्सटी एट आ गया, नहीं आ गया बताओ? अच्छा हो गया, अरे बड़ी जल्दी हो गया। जरा बताना इसका कैसा होगा, बीस का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर, बीस का स्क्वायर कितना हो गया, ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड, टू का स्क्वायर फोर, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर कितना आ गया, थ्री नाइन सिक्स, है ना, कमाल की चीज। ऐसे ही देखो ये क्या है, एट्टी फाइव का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, एट्टी फाइव का स्क्वायर जल्दी बताओ कितना होता है, अरे बताओ ना, सेवेंटी टू टू फाइव। सर अभी बताया नहीं है, चलो अभी बताऊंगा कैसे आएगा। माइनस वन का स्क्वायर वन आ गया, तो कितना आ गया सेवन टू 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 फोर, ठीक है। चलो जरा मैं आपसे पूछ रहा था क्या 85 का स्क्वायर, तो बच्चों 85 का स्क्वायर निकालने की तीन टेक्निक है मेरे बच्चों। पहले ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला कि पाँच पंजे पच्चीस और आठ अट्ठे चौंसठ लिख दिया, फिर टू ए बी रह गया, टू ए बी कर दो एक संख्या छोड़ के, आठ पंजे चालीस दूनी अस्सी, देखो कितना आ गया, यही आ रहा है, हाँ या ना। अच्छा एक मेथड ये बताया, एक मेथड देख लो जरा, जिस भी डिजिट के लास्ट में पाँच हो तो हम क्या करते हैं, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और फर्स्ट जो डिजिट है उससे अगले से मल्टी अगला जोड़ के मल्टीप्लिकेशन करते हैं, नौ अट्ठे बहत्तर। दूसरी टेक्निक है इजी। चलो सर तीसरा बताओ, हंड्रेड के बेस के पास में हो तो वो भी सुन लो। अरे देखो भैया 85 का स्क्वायर, एक बात बताओ जरा, कितने पास में है हंड्रेड के? सर पंद्रह कम है, तो पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, 225 होता है। तो 225 ना लिखकर लास्ट की दो डिजिट लिखनी, क्या लिखी, 25। अब हंड्रेड से कितना कम, जल्दी बोलो, पंद्रह कम, तो पिचासी माइनस पंद्रह, पिचासी माइनस पंद्रह कितना आ गया, सेवेंटी, कितना आ गया, सेवेंटी। और भैया दो कैरी ये वाला कहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, तो दो जोड़ दो तो कितना आ गया, है ना। ये सब देखेंगे अभी, ध्यान से देखो, आगे आगे देखते हैं क्या होगा। अच्छा मुझे एक और बताओ, समझ में आया या नहीं आया? चलो देखो एक और बताओ, चलो मुझे कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं, बताओ। 81 इंटू सेवेंटी नाइन बताओ क्या होगा जल्दी। अरे 80 का स्क्वायर बोलो, six four double zero minus one का स्क्वायर हो गया, कितना इजी है। और बताओ, आज तुम्हारा मल्टीप्लिकेशन खत्म कर दूंगा। One eight two into one seventy eight बताओ कितना। अरे देखो ना, 180 से दो कम, 180 से दो ज़्यादा, तो 180 का मतलब 18 का स्क्वायर 324, तो 324 और दो जीरो वो वाले जो 80 कह रहा हूँ मैं, एक जीरो जीरो और माइनस का दो का स्क्वायर कितना हो गया, चार, कितना आ गया, three two three nine six. समझ में आया? कर लोगे? चलो अगला बताओ जरा मुझे। देखो हाँ यहाँ अटकोगे, लो बताओ, चलो one two eight into one seven nine, sir यहाँ मैं अटक गया, तो बताओ जल्दी बताओ, देखो ध्यान से सर वन सेवन एट्टी भी नहीं आ रहा मिड में और वन एट्टी वन भी नहीं आ रहा मिड में, तो क्या करना है? अरे बुद्धुओं कुछ तो समझ जाओ, कैसे करना है, इसे तोड़ लो बच्चों। One eighty one plus one, हाँ सर कुछ आ गया समझ में, करो फिर इंटू वन सेवेंटी नाइन। जब आप मल्टीप्लाई करोगे मेरे बच्चों one eighty one into one seventy nine, देखो वही बन गया प्लस का, जब आप इधर अंदर मल्टीप्लाई करोगे 179, सर ये तो पहले वाली चीज़ बन गई, बीच में इन दोनों के बीच में क्या आया 180, तो 180 का स्क्वायर मैं तुरंत लिख दूं, जल्दी बताओ, 18 का स्क्वायर 324, दो जीरो लगाए और माइनस वन प्लस का 179, तो दोनों को जोड़ के क्या आ जाएगा मेरे बच्चों वन सेवन एट है ना, इन दोनों माइनस वन प्लस का one seventy eight, one seven nine, one seven nine, one seventy eight आ जाएगा, तो three two four five seven eight, समझ गए, हो जाएगा। अरे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कर लेना। चलो इसको ध्यान में दोबारा समझाता हूँ लो, जिसको समझ में नहीं आया। मैंने क्या करा, बीच का कोई टर्म मुझे मिल नहीं रहा था तो मैंने 181 प्लस वन किया, इसको मैंने ब्रेक कर लिया, 181 प्लस वन और 179 मैंने ऐसे ही लिखे रहने दिया। 181 प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दी, अंदर 179 से मल्टीप्लाई कर दी, अंदर 179 प्लस 181, पुरानी चीज़ लौट कर आ गई कि मिड का पॉइंट क्या आ गया 180। अरे A plus B A minus B, A plus B A minus B, A क्या है इसमें 180 और बी क्या है इसमें एक, हाँ या ना, एक बार प्लस हो रहा है एक बार माइनस हो रहा है, ठीक है, वही तो चीज़ की है भाइयों, ठीक है। तो ये फॉर्मूला क्या बन गया, ये बन गया, है ना, वही तो चीज़ की है। चलो अगला आ जाओ, कर लोगे? अरे हाँ या ना, कौन सा मेथड था ये, अरे कौन सा मेथड था ये, मेथड होगा, ये कौन सा मेथड होगा, आई थिंक ये मेथड होगा एट्थ। अगला आ जाओ।
अब देखते हैं हम लोग अपना नेक्स्ट मेथड, जब कोई भी नंबर कंसेक्यूटिवली मल्टीप्लाई हो रहा हो, ठीक है, मेथड नंबर 9। ये मेथड बहुत इजी है और कई बार पूछा जा चुका है। मल्टीप्लाई विद consecutive numbers, ठीक है। देखो ध्यान से कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। सपोज दैट अगर मैं 12 की मल्टीप्लाई करता हूँ 13 से, ठीक है, तो हमें कैसे करना होगा, दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ। 35 की मल्टीप्लाई करनी हो हमें 36 से। तीसरा एग्जाम्पल लेता हूँ, 17 की मल्टीप्लाई करनी हो 18 से। और फोर्थ एग्जाम्पल लेता हूँ, 301 की मल्टीप्लाई करनी हो 302 से, ठीक है। तो कैसे करोगे, चलो एक और देख लेते हैं। अगर हमें मल्टीप्लाई करनी हो किसकी, थर्टी टू की मल्टीप्लाई करनी हो 33 से, चलो जरा बताओ मुझे कैसे करोगे, बताओ तो देख ध्यान से। बेसिकली अगर मैं इसको एक्सपेंड करूं, आप इसको 12 मल्टीप्लाई विद 12 प्लस 1 कर सकते हो। इट मीन्स क्या हो रहा है, देखो 12 का स्क्वायर हो रहा है प्लस 12 हो रहा है, है ना, हाँ है ना। तो इसका आंसर बताओ क्या आ गया, 165, है ना, सिंपल है। मतलब हो क्या रहा है, ध्यान से देखो, अगर दो कंसेक्यूटिव नंबर्स की मल्टीप्लाई करनी हो तो कुछ नहीं करते, जो पहला नंबर है छोटा वाला उसका स्क्वायर कर देते हैं। अब 35 का स्क्वायर क्या होता है, तो 1225 और 35 ही इसमें ऐड कर दो, तो इन दोनों की मल्टीप्लाई आ जाएगी। कितना आ गया, 1260, ठीक है, 1260। अच्छा 32 का स्क्वायर क्या होता है बताओ जल्दी, पता है? थर्टी टू का, थर्टी टू का स्क्वायर होता है 1024। अब मैं मल्टीप्लाई करूं, इससे अच्छा जोड़ दूं, कितना हो गया 1056, ठीक। अच्छा इसका देखो जरा, 17 का स्क्वायर जल्दी बताओ कितना होगा, 289 और 17 इसमें जोड़ दूं, है सिंपल, कितना जीरो और 3, ठीक है, हो जाएगा। इधर देखो 301 का स्क्वायर बताओ जल्दी से कितना होता है, तो 301 का स्क्वायर अगर पता नहीं हो फिलहाल तो मैं लिख देता हूँ, 301 का स्क्वायर होता है 90601, ठीक है, प्लस 301 इसमें ऐड कर दो तो कितना आ जाएगा, थ्री जीरो वन इसमें ऐड कर दिया तो देखो ज़रा कितना आ जाएगा, तो नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो टू, ठीक है, ये इसका answer आ जाएगा, सिंपल सा है। चलो आजा, बोलोगे कि सर ने सिखाया नहीं, तो देखो ज़रा, अगर मैं square की सीरीज़ में आगे बताऊंगा क्योंकि इसी पार्ट में है, तो आगे आएगा हमारी नेक्स्ट वीडियो में square कैसे निकालते हैं। फिलहाल एक बार देख लो, इसे मैं ए मान लेता हूँ, इसे बी मान लेता हूँ, है ना। तो देखो ज़रा ध्यान से, ए प्लस बी का होल square क्या होता है, जल्दी बताओ, ए प्लस बी का होल square कितना होता है, तो क्या होता है, A square B square plus two A B. तो इसे मैं ऐसे ही लिख देता हूँ, बी square लिखना है तो जीरो वन, और ए को मैंने थर्टी मान लिया है, लिखने दो डिजिट में ही है, कितने डिजिट में लिखोगे, दो डिजिट में। और ए का square कितना आ गया, जल्दी बताओ, ए का square कितना आ गया, थर्टी का square नाइन हंड्रेड। अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ा इसे पास पास लिख लेते हैं, थोड़ा इसे पास पास लिख लेते हैं। अब मैं, ये मेरा ए square हो गया, बी square हो गया, टू ए बी रह गया, तो टू ए बी क्या करोगे, thirty into one into two कितना आ गया, सिक्सटी, ठीक है। तो इनको ऐड, एक डिजिट छोड़ के ऐड करना है, है ना, एक डिजिट छोड़ दो, ऐड कर दो, सिक्स जीरो नाइन, ठीक है। तो देखो यही आया है ना। चलो नेक्स्ट मेथड देखते हैं। चलो अब आ जाओ हमारे आज के लास्ट मेथड पर। लास्ट का मेथड हम लोग देखो ध्यान से, method based on percentage. Percentage बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट मेथड है, ध्यान से देखिए। अगर मैं आपसे बोलूं बेटा twelve percent of five two five, जरा बताओ कितना आएगा, बताइए कितना आएगा, सोचो। अरे करते रह जाओगे अगर नहीं आएगा तो, ध्यान रख जाना।
पच्चीस, okay, twelve percent of five twenty five, तो बताओ जरा कितना आएगा। देखो ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करो फाइव से, कितना आ गया सिक्सटी। अब ट्वेल्व बचा कितना ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेल्व का ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का मतलब होता है वन बाई फोर, तो ट्वेल्व का वन बाई फोर कितना हो गया थ्री, ठीक है। तो इन दोनों को आपस में जोड़ दो, कितना आ गया सिक्सटी थ्री। ऐसे ही जरा एक और देखो, अगर मैं आपसे बोलूँगा क्या बताओ sixteen percent of six two five कितना होगा, तो देखो सिक्सटीन की पहले मल्टीप्लाई करो किससे, सिक्स से, तो कितना आ गया सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, और ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ सिक्सटीन, एक बटा चार सोलह की एक बटा चार से गुणा करोगे तो कितना आ गया चार आ गया, तो ये टोटल कितना आ गया हंड्रेड आ गया। सिंपल है, हो जाएगा, शाबाश। ऐसे ही प्रैक्टिस करो मेरे बच्चों, और मुझे ऐसे ही प्रैक्टिस कीजिए और बताइए। चलिए एक चीज़ और देखो, एक बोनस सुन लो, दस हो गए मेथड मल्टीप्लिकेशन के, किसी वीडियो में है क्या? <laughs> चलो देखो एक बोनस देखो, आज का बोनस लेते जाओ। एक क्वेश्चन है, बहुत डराते हैं ये क्वेश्चन, जरा देखें कैसे डराते हैं। Thirty seven point five into eight four eight two four percent plus fifty five percent of fifty five percent of two hundred plus seventy two percent of twenty five. जरा इस क्वेश्चन को करना। देखो बच्चों बहुत इजी है, मैंने तुम लोगों को बताया थर्टी सेवन परसेंट की वैल्यू, फिफ्टी फाइव की वैल्यू और ट्वेंटी फाइव की वैल्यू। बच्चों अगर मैं तुमसे कहूँ ए परसेंट ऑफ बी, तो उसी का मतलब होता है बी परसेंट ऑफ ए। इसी चीज़ को अगर मैं लिख दूं साढ़े सैंतीस परसेंट ऑफ एट टू फोर, तो इजी हो जाएगा क्या? बोलना जरा, इजी हो जाएगा। अच्छा साढ़े सैंतीस परसेंट अभी बताया था सर ने, कितना होता है जल्दी बताओ जरा। थ्री बाई एट इंटू कितना है जल्दी बताना जरा, आठ एकम आठ और आठ सोलह तिया चौबीस। इजी हो गया क्या?
बताओ, हाँ या ना? ये एक पार्ट खत्म, हाँ या ना? अब इधर आ जाओ, प्लस 55% ना लिखकर 2% लिख लूं क्या? अरे 2% लिख लूं, हाँ टू पर दो, दो सौ परसेंट का मतलब क्या हो गया, 2। अरे देखो चलो दोबारा से समझाता हूँ। 55% ऑफ 200 को मैं ऐसे ना लिख लूं कि भैया 200% ऑफ 55, और तुम्हें पता है 100% का मतलब होता है 1 और 200% का मतलब होता है 2, ये गुणा 55 कितना आ गया 110, हाँ या ना? अरे बोलो ना। और अगर मैं बोलूँगा क्या, जरा बताओ, 72% ऑफ 25 को मैं लिख लूँ 25% ऑफ 72, अरे 25 को लिख लूँ मैं one upon four into seventy two और आ जाएगा सात एकम सात, सात पंजवी सात, सात अट्ठे बत्तीस, अरे सात एकम सात, सात अट्ठे बत्तीस, कितना आ गया 18। सबको जोड़ दो, 309 और 110 हो गया 419, 419 और 18 दूनी छत्तीस, सैंतीस, चार सौ, हाँ या ना? अरे बताओ ना, हो जाएगा नहीं हो जाएगा? चलो आज के लिए थैंक यू, और ऐसे ही प्यार बरसाते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैंने बहुत अच्छी चीज़ें आपको समझाई हैं। अगर आप सच में तैयारी करना चाहते हैं और दिल से तैयारी करना चाहते हैं और कोई भी पेपर क्वालिफाई करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसको लिख लिख के बार बार देखिए, जो जो मैंने क्वेश्चन पूछे हैं वो बताइए, और हम लोगों को आगे ऐसे ही सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए video. Thank you so much, bye bye.